पीनट बटर खाने में जितना लजेज होता है उतना ही आपके सेहत के लिए भी फायदेमंद होता है इसमें कई पोशक तत्व मौझूध होते हैं जिसे कि पोटेशयम, मेगनेशयम और अग्य कई पोशक तत्व से पीनट बटर भरपूर होता है और ये हमें कई बीमारियों से भी दोस्तों बचाता है पीनट बटर जिसे की हम हिंदी में मुंख़ली का मक्खन कहते हैं ये आम मक्खन से बहुत ज्यादा टैस्टी और खाने में लापकरी होता है भारी संख्या में लोग दोस्टो पीनट बटर का इस्तिमाल करते हैं पीनट बटर स्वाद में ही नहीं बलकी दिल के लिए भी काफी फाइद्मन होता है इसमें saturated fat होता है लेकिन olive oil की तरह ही इसमें unsaturated fat की मात्रा भी बहुत अधिक होती है जो की दिल को सेहत मन बनाए रखने के लिए बहुत जरूरी होता है अगर आप संतुलित मात्रा में अच्छी क्वालिटी के पीनट बटर का इस्तिमाल करते हैं तो ये आपके दिल को फाइदा पहुंचाने में बहुत मददगार होता है तो चलिए दोस्तो जान लेते हैं कि अगर आप पीनट बटर का सेवन करते हैं तो आपको क्या लाब हो सकते हैं दोस्तो पीनट बटर आपको कब्ज से छुटकारा दिलाता है छोटे बच्चों को कब्ज की समस्या पैदा हो गई है तो आप peanut butter वाला sandwich उन्हें खिलाईए इससे उनको दोस्तों राहत मिलती है इसकोल जाने वाले बच्चों को energy की बहुत आविशकता होती है इसलिए सुबर breakfast में अगर हम peanut butter उन्हें खिलाते हैं तो वो लाबकरी होता है अगर हम peanut butter का सेवन करते हैं तो ये आखों की रोशनी के लिए लाबकरी होता है आखों पर अगर चश्मा लग गया है तो आप peanut butter का सेवन जरूर करें क्योंकि दोस्तों peanut butter में protein काफी अच्छी मात्रा में होता है और इससे आखों की रोशनी भी बढ़ती है अगर आपकी बुद्धी कमजोर है तो आप अपनी डाइट में peanut butter को जरूर शामिल करें यानि कि किसी चीज को कहीं रख कर आप बूल जाते हैं तो peanut butter आपके लिए लाबकरी होता है peanut butter का सेवन 30 दिमाग के लिए लाबकरी होता है अगर आप अंडरवेट है यानि कि आपका वेट सामिन्य वेट की तुलना में कम है तो आप अच्छे किस्म का peanut butter का इस्तिमाल करें peanut butter में वसा होता है जो की शरीर में वजन को बढ़ाता है तो दोस्तों ये था कि अगर आप सवेरे नास्त में एक चमच peanut butter का इस्तिमाल करते हैं तो आपके बोडी को क्या लाब होते हैं दोस्तों peanut butter प्रूटीन का भी काफी अच्छा स्त्रोथ होता है अगर आपको जानकरी पसंद आई हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद